नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, कोई जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि UPSSSC PET का यहाँ पर नोटिफिकेशन आ चुका है और उसी से प्रिपेयर मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ जीके और जीएस का, जो जिसका वेटेज यहाँ पर फिफ्टी परसेंट रहने वाला है। तो उसी की प्रिपरेशन आपको हमारे चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जा रही है, जिसमें मैंने हिस्ट्री ज्योग्राफी के वीडियोज़ डालने स्टार्ट कर दिए हैं। और इसी सीरीज़ में आज हम लोग यहाँ आज से स्टार्ट करेंगे ज-, जो है इंडियन पॉलिटी और जनरल साइंस से संबंधित वीडियो, जिसमें हम बायोलॉजी के पहले वीडियोज़ यहाँ पर डिस्कस करेंगे, फिर केमिस्ट्री और फिजिक्स भी देखेंगे धीरे धीरे करते हुए। तो यहाँ पर चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो सेशन। तो इसी एक ही वीडियो में हमने 25 क्वेश्चंस यहाँ पर कलेक्ट किए हैं इंडियन पॉलिटी के और 25 क्वेश्चंस यहाँ पर बायोलॉजी के लिए हैं और उन क्वेश्चन को विद एक्सप्लेनेशंस के साथ हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे और इसी तरह से ये सीरीज भी कंटिन्यू रहेगी। <coughs> सॉरी, और अगर आपको यहाँ पर है टेंशन है कि आपका सिलेबस कंप्लीट होगा कि नहीं होगा, तो इसकी टेंशन आप हमारे पर छोड़ दीजिए, बिल्कुल भी टेंशन ले लीजिए। अगर यहाँ पर एग्जाम की डेट जल्दी आ जाती है तो मैं मैराथन क्लासेस चालू कर दूंगा, जिसमें मैं दो तीन घंटे में पूरी क्लास लूँगा और पूरा का पूरा वीडियो यहाँ पर फिनिश करने की कोशिश करूँगा। तो इसके लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग बस हमारे साथ बने रहें। लेकिन आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग यहाँ पर वीडियोज़ को शेयर नहीं कर रहे हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो सेशन। सो गाइस, यहाँ पर पहला क्वेश्चन जैसा कि आप लोगों को दिख रहा है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था? तो किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था, क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं, जो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट था, इसमें कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया था। सर एलिजा एम्पे इसके प्रमुख न्यायाधीश थे, यानी कि सर एलिजा एम्पे जो हैं ये इसके प्रमुख न्यायाधीश थे। और सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट था, इसके तहत कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था का प्रावधान किया गया था। तो इस हिसाब से अगर यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पर सूची एक को सूची दो से आपको यहाँ पर सुमेलित करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बता दूँ, जो नियामक अधिनियम यानी कि रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर है, इसके तहत सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। पिट्स का भारतीय अधिनियम यानी कि पिट्स इंडिया एक्ट जो कि सत्रह सौ चौरासी था, इसके <clears throat> अंतर्गत नियंत्रण परिषद की स्थापना की गई थी। और चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह जो था, इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति इसके द्वारा दी गई थी। और चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस के द्वारा गवर्नर जनरल, अ, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस जो था, इसमें क्या हुआ था, गवर्नर जनरल परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति से संबंधित ये अधिनियम था। तो इस तरह से यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर जो हमारा ये डेवलपमेंट हो जाता है, तो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किसके अंतर्गत की गई थी, तो ये नि-, ये आपका नियामक अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर बात करते हैं नियंत्रण परिषद की जो स्थापना है, तो मैंने अभी आपको बताया कि नियंत्रण परिषद की जो स्थापना है ये पिट्स इंडिया एक्ट के तहत की गई थी, यानी कि इसका आपका ये सही मिलान हो जाता है।
इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की जो अनुमति है ये 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत दी गई थी और गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्य की जो नियुक्ति है ये 1833 के अधिनियम के तहत की गई थी। तो ये आपका सही यहाँ पर मिलान हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो वो कौन सा अधिनियम था जिसके द्वारा भारतवासियों को अपने देश में प्रशासन में कुछ हिस्सा लेने की संभावना प्राप्त हुई थी? तो वो कौन सा अधिनियम था? तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें तो चार्टर एक्ट 1833 जो था, इसकी जो धाराएँ थीं इसमें सबसे महत्वपूर्ण धारा थी धारा नंबर 87, ठीक है, जिसमें यह कहा गया था कि किसी भी भारतीय अथवा क्राउन की देशज प्रजा को अपने धर्म, जन्मस्थान, वंशानुक्रम, वर्ग अथवा इनमें से किसी एक कारणवश कंपनी के अधीन किसी स्थान, पद अथवा सेवा के अयोग्य नहीं माना जा सकेगा। <coughs> कालांतर में राजनीतिक कानून में 1833 एक्ट की यह धारा प्रशासन में भागीदारी हेतु मुख्य धारा बनी। तो इसका मतलब चार्टर एक्ट 1833 यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय परिषद को <coughs> बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई थी? तो वो कौन सा अधिनियम था इसमें से आपको बताना है जिसमें जो भारतीय परिषद हुआ करती थी उसको बजट में बहस करने की शक्ति प्रदान हो गई थी। तो ये कौन सा यहाँ पर एक्ट था? तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें तो अठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद अधिनियम ने विधान परिषद के कार्यों में वृद्धि की और इसके तहत क्या हुआ, बजट पर बहस करने की शक्ति दी गई, परंतु मतदान का अधिकार नहीं दिया गया। इस अधिनियम के तहत कार्यपालिका में प्रश्न पूछने की अनुमति दी गई थी। तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ बानवे, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, और इसी अधिनियम ने भारतीयों को बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी? तो वो कौन सा अधिनियम था जिसके द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी? तो भारत में जो संघीय न्यायालय की स्थापना है ये 1 अक्टूबर अठारह सौ सैंतीस को भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत की गई थी। ठीक है, तो संघीय न्यायालय की स्थापना कब की गई? ये की गई 1 अक्टूबर 1935, अठारह सौ में बोल गया हूँ, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस, नाइनटीन थर्टी सेवन। ठीक है, 1937 को भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत की गई थी और इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश सर मॉरिस ग्वेयर थे। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमारा आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935, जो कि ऑप्शन में न होने के कारण आपका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था? तो केंद्र में जो द्वैध शासन की स्थापना है, पूछा गया है कि किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था। तो जो भारत सरकार अधिनियम 1935 था, इसके अंतर्गत केंद्र में, केंद्र में द्वैत शासन एक नए अखिल भारतीय संघ की स्थापना तथा प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था को समाप्त करने का प्रावधान किया गया। तो भारत सरकार अधिनियम था, इसके तहत क्या क्या किया गया? 1935 के अंतर्गत केंद्र में द्वैत शासन, एक नए अखिल भारतीय संघ की स्थापना तथा प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था को समाप्त करने का प्रावधान किया गया। ठीक है, और अगर हम बात करें कि प्रांतों में द्वैत शासन का उपबंध कब आया था, तो ये आया था 1919 के अधिनियम के द्वारा। ठीक है, केंद्र में द्वैत शासन के तहत संघीय विषयों को दो भागों में बांटा गया था, एक होते थे आरक्षित विषय और एक होते थे हस्तांतरित विषय। तो आंसर इसका जो सही आंसर हो जाएगा कि केंद्र में द्वैत शासन की जो स्थापना है केंद्र में ये किस अधिनियम के अंतर्गत की गई थी, तो ये की गई थी भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। और अगर राज्यों में द्वैत शासन की स्थापना की बात करें तो ये 1919 के अधिनियम के तहत हुआ था। और राज्यों में द्वैत शासन अगर समाप्त कब किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया था, तो ये 1935 अधिनियम के अंतर्गत किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। 1919 के भारत सरकार अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषता या विशेषताएं हैं? ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको इसकी विशेषताएं पहले बता देता हूँ, जिससे आप लोग इस आंसर का सही, इस क्वेश्चन का सही उत्तर दे पाएंगे। तो दोस्तों जो भारत सरकार अधिनियम 1919 था, इसमें ब्रिटिश संसद के द्वारा पारित अधिनियम था और इसका उद्देश्य भारतीय शासन में भारतीयों की भागीदारी को बढ़ाना था। इस अधिनियम को भारत सचिव एडमिरल मॉन्टेग्यू एवं वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में पारित किया गया था। ठीक है, तो 1919 का जो अधिनियम है, ठीक है, इस अधिनियम को जो भारत सचिव थे उसमें ब्रिटेन में एडमिरल मॉन्टेग्यू और भारत में जो वायसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड, इनके कार्यकाल में पारित किया गया था। और इस अधिनियम के तहत राज्यों में द्वैत शासन की व्यवस्था की गई थी। ऐसे प्रत्येक राज्य में राजकीय प्रशासन दो श्रेणियों में बांटा गया, एक आरक्षित एवं एक हस्तांतरित। इस प्रकार हस्तांतरित जो विषय होते थे इनके संबंध में केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायनी शक्ति का हस्तांतरण किया गया था। जहाँ तक मुसलमानों के लिए अगर हम बात करते हैं तो पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था का जो प्रश्न है यह प्रावधान 1909 के अधिनियम में ही कर दिया गया था। 1919 के अधिनियम में यह व्यवस्था न केवल जारी रही बल्कि इसे सिखों, यूरोपियों, भारतीयों, ईसाइयों एवं एंग्लो इंडियनों के लिए भी विस्तारित किया गया, यानी और ज़्यादा फूट डालने का यहाँ पर काम किया गया इस अधिनियम के द्वारा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका देख सकते हैं कि प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था बिल्कुल सही है। मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, तो इसका मैं बता चुका हूँ कि इसका जो <clears throat> जो सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की जो व्यवस्था है ये 1909 के अधिनियम के द्वारा ही कर दी गई थी, तो ये यहाँ पर सही नहीं होगा। केंद्र द्वारा प्रांतों को विधानी शक्ति का हस्तांतरण ये बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन और थ्री यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर निकल कर आता है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय कब बनाई गई? तो भारतीय जो विधान पालिका थी ये प्रथम बार द्विसदनीय कब बनाई गई थी, ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें क्वेश्चन के आंसर की, तो 1919 की भारत सरकार अधिनियम जो था इसके द्वारा केंद्र में द्विसदनीय विधान पालिका की स्थापना की गई। ऊपरी सद ऊपरी जो सदन था उसे राज्य परिषद यानी कि काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता था, जो पाँच वर्ष जो पाँच वर्ष के लिए होता था और उसके साठ सदस्यों में से चौंतीस निर्वाचित तथा छब्बीस मनोनीत होते थे। और जो निचला सदन होता था उसे केंद्रीय विधानसभा यानी कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाता था, जो तीन वर्ष के लिए होता था और उसके 144 सदस्यों में से 104 निर्वाचित तथा 40 मनोनीत होते थे। तो इस प्रकार से आपका आंसर हो जाता है 1919 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित प्रेरित है। तो राष्ट्रपति की जो अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है वो किस अधिनियम से प्रेरित है, ये यहाँ पर क्वेश्चन है। तो दोस्तों हम अगर यहाँ पर बात करें तो ब्रिटिश भारत में गवर्नर जनरल को 1861 के भारत परिषद अधिनियम से ही विधान परिषद की अनुमति के बिना अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त थी। लेकिन भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की जो शक्ति है यह अनुच्छेद 123 भारत सरकार अधिनियम 1935 की धारा 42 से प्रेरित है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर हो जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें ब्रिटिश भारत में तो गवर्नर जनरल को 1861 से ही भारत सरकार अधिनियम से ही विधान परिषद की अनुमति के बिना ही अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? ठीक है, तो संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत किस अधिनियम के द्वारा यहाँ पर प्रवृत्त किया गया? दोस्तों यहाँ पर अगर हम संवैधानिक निरंकुशता के अधिक का सिद्धांत की बात करते हैं तो भारत सरकार 1935 के द्वारा प्रवृत्त किया गया था और ये जो अधिनियम है यह ब्रिटिश संसद द्वारा सर्वाधिक विस्तृत अधिनियम था। साथ ही यह भारत के लिए तैयार संवैधानिक प्रस्तावों में सबसे जटिल दस्तावेज भी था। इसी अधिनियम में भारत संघ की स्थापना, भारत संघीय न्यायालय न्यायपालिका, केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन आदि की व्यवस्था की गई थी। तो इस प्रकार से आपका आंसर हो जाता है यहाँ पर भारत सरकार अधिनियम 1935। ये सबसे विस्तृत अधिनियम था और इसी अधिनियम से हमारा जो संविधान बना उसमें भी इसी अधिनियम से बहुत सारी चीज़ें ली गई हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लिखित योजना पर आधारित है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसके लिए मैं बता दूं कि जो ब्रिटिश शासनकाल था इसी के दौरान 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम पारित किया गया, इसमें केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा किया गया तथा राज्य में द्वैत शासन समाप्त कर केंद्र में द्वैत शासन को लागू किया गया। इसमें एक अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का भी प्रावधान किया गया और इस संघ का जो निर्माण है यह तत्कालीन ब्रिटिश भारत के प्रांतों, चीफ कमिश्नर प्रांतों एवं देसी रियासतों से मिलाकर होना था, परंतु यह व्यवस्था लागू नहीं की जा सकी। 1935 में क्या हुआ, भारत सरकार अधिनियम द्वारा जो स्थापित होने वाले संघ में अवशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल को प्रदान की गई। तो जो 1935 का भारत सरकार अधिनियम था इसमें जो अवशिष्ट शक्तियां हुआ करती थी वो गवर्नर जनरल को प्रदान कर दी गई थी। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाता है ये आपका हो जाता है भारत सरकार अधिनियम 1935। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है? ठीक है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर आपको व्याख्या में बता देता हूँ कि देश के लिखित संविधान, इसमें कहा गया कि निम्नांकित में से कौन सा एक भारत सरकार अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है। ठीक है, ये आपको यहाँ पर इसका सही आंसर आपको यहाँ पर देना है। ठीक है, तो विधानमंडल के निर्वाचित एवं जवाब जवाबदेह प्रतिनिधि, ये यहाँ पर इसका नहीं हो सकता है। बाकी सारे यहाँ पर सही हैं। देश के लिए लिखित संविधान, एक संघ की योजना पर विचार, विधानमंडल के लिए सरकारी सदस्यों का समवाचित किया जाना। ठीक है, तो ये यहाँ पर सही हो जाता है।
<clears throat> एक मिनट यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया, मैं फिर से आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि जो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत सरकार अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका आंसर यही हो जाएगा कि लिखित देश में लिखित संविधान, क्योंकि ये 1935 में कोई देश में लिखित संविधान वहाँ पर नहीं जारी किया था इस अधिनियम के द्वारा कि हमारे देश का कोई लिखित संविधान होगा, ठीक है। तो यही आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। जो भारत सरकार अधिनियम 1935 था, इसमें देश के लिए लिखित संविधान का कोई भी उल्लेख नहीं मिलता है और भारत के लिए संविधान का सर्वप्रथम उल्लेख क्रिप्स, क्रिप्स मिशन में किया गया था। अन्य यहाँ पर तीनों विकल्प भारत शासन अधिनियम 1935 में समाहित थे, जैसे कि यहाँ पर विधानमंडल के लिए निर्वाचित एवं जवाबदेह प्रतिनिधि, ये भी सही है। एक संघ की योजना पर विचार, ये भी सही है। और विधानमंडल के लिए सरकारी सदस्यों का समवाचित किया जाना, ये भी यहाँ पर सही है। लेकिन देश के लिए लिखित संविधान, ऐसा कुछ यहाँ पर प्रावधान नहीं किया गया था। ये जो है ये यहाँ पर सब सर्वप्रथम 1946 का जो क्रिप्स मिशन था इसके अंतर्गत इसमें इसका उल्लेख देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? ठीक है, तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि भारत का जो वर्तमान संवैधानिक ढांचा है बहुत कुछ 1935 के अधिनियम पर आधारित है। दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर आपका बनता है कि सबसे ज़्यादा जो हमारा भारत के जो चीज़ें संविधान में ली गई हैं वो किस अधिनियम से ली गई हैं, तो 1935 का जो भारत संविधान अधिनियम था उसी से ली गई सबसे ज़्यादा चीज़ें, ठीक है। तो भारत का जो वर्तमान संवैधानिक ढांचा जो है ये बहुत कुछ 1935 के अधिनियम पर आधारित है। 1935 के मुख्य उपबंध की अगर हम बात करें तो कुछ आपको बता देता हूँ। पहला, संघात्मक सरकार की स्थापना। दूसरा, केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना। प्रांतों में प्रांतों में द्वैत शासन के स्थापन पर स्वायत्त शासन की स्थापना। द्विसदनीय केंद्रीय विधानमंडल, प्रांतीय शासन व्यवस्था, प्रांतीय विधानमंडल, केंद्र एवं प्रांतों में शक्तियों का विभाजन तथा फेडरल न्यायालय की स्थापना। तो ये कुछ इसके महत्वपूर्ण जो उपबंध हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप वर्मा भारत से अलग हुआ? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 के प्रावधानों के अनुरूप वर्ष 1937 में वर्मा को भारत से अलग किया गया था। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर हो जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। और कब अलग किया गया था वर्मा को? तो सन 1937 में। याद रखना है कि वर्मा भारत से कब अलग हुआ था, तो सन 1937 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। तो एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा पूछा गया है कि एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के निर्माण करने का जो प्रस्ताव किया गया था, तो ये क्या साइमन कमीशन द्वारा किया गया था। तो इसका मैं बता दूं कि जो एक निर्वाचित संविधान सभा थी इसके द्वारा भारत के संविधान का जो निर्माण करने का प्रस्ताव है ये सर्वप्रथम मैंने अभी आपको पिछले ही क्वेश्चन में बताया था कि क्रिप्स मिशन 1942 द्वारा किया गया था, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर निकल कर आ जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है।
कैबिनेट मिशन की योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो ये कितना अनुपात इसका उस समय था, ये यहाँ पर क्वेश्चन आपका बनता है। तो मैं यहाँ पर पहले इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में आपका आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो जो कैबिनेट मिशन वर्ष 1946 में पहली बार तो भारत में आया था और मिशन ने अपनी जो रिपोर्ट है इसमें संविधान सभा के गठन का एक सूत्र प्रस्तुत किया था। इसके आधार पर संविधान सभा निर्वाचित होनी थी और प्रांतों का प्रतिनिधित्व जनसंख्या के आधार पर होना था। इसके तहत मोटे तौर पर प्रति 10 लाख व्यक्तियों के ऊपर एक प्रतिनिधि के निर्वाचन की व्यवस्था प्रस्तावित थी। ठीक है, तो आंसर इसका जो हो जाएगा ये हो जाएगा 10 लाख व्यक्ति। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो यहाँ पर मैं बता दूँ, कैबिनेट मिशन जो है ये मार्च 1946 में भारत पहुँचा और इस मिशन के सदस्य स्टेफोर्ड क्रिप्स अध्यक्ष board of trade, Pethick Lawrence Bharat सचिव और ए बी अलेक्जेंडर नौसेना मंत्री, ये तीन लोग इसके जो है सदस्य थे। एक स्टेफोर्ड क्रिप्स जो कि अध्यक्ष बोर्ड ऑफ ट्रेड के थे, पेरिथ, पेथिक लॉरेंस जो कि भारत सचिव थे और ए बी अलेक्जेंडर जो कि नौसेना मंत्री थे, ये यहाँ पर इसके सदस्य थे। तो इसमें आपका आंसर जो है विलियम वुड, ये आपका सही आंसर हो जाता है, ये इसमें जो है सदस्य नहीं थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। तो भारतीय संविधान सभा का जो गठन है ये क्रिप्स योजना 1942 के अंतर, ये कैबिनेट मिशन 1946 के अंतर्गत किया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर हो जाता है। भारतीय संविधान सभा का जो प्रातिनिधिक निर्वाचन है के आधार पर जो गठन है ये कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? तो 1946 में जो निर्मित अंतिम सरकार, अंतरिम सरकार थी इसमें कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे, ये यहाँ पर आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो 24 अगस्त 1946 को अंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा इस व्यवस्था के साथ की गई कि अंतरिम सरकार 2 सितंबर 1946 को कार्यभार संभालेगी। वायसराय इसमें कार्यपालिका परिषद का पदेन अध्यक्ष था तथा जवाहरलाल नेहरू को उपाध्यक्ष या उपसभापति बनाया गया था। ठीक है, तो इसका आंसर जो आपका हो जाएगा ये हो जाएगा option number A Jawaharlal Nehru. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? तो यहाँ पर कौन है जो कि सदस्य नहीं था? तो दोस्तों इसमें बताऊं तो जो कैबिनेट मिशन योजना है इसके आधार पर 24 अगस्त 1946 को घोषणा के तहत नवनिर्वाचित संविधान को से 2 सितंबर 1946 को भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया गया था और इसमें सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री तथा जगजीवन राम श्रम मंत्री थे, जबकि डॉक्टर एस राधाकृष्णन इस प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार के सदस्य नहीं थे। तो यानी कि डॉक्टर एस राधाकृष्णन यहाँ आपका सही आंसर हो जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर कथन ए और कथन बी है। तो वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती है। वेवेल का विचार था कि ऐसी व्यवस्था को भारत से बंटवारा बच जाता, ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। तो दोस्तों इसके बारे में मैं थोड़ा डिटेल में आपको बताऊं। अक्टूबर 1943 में लॉर्ड लिनलिथगो के स्थान पर विस्काउंट वेवेल वायसराय तथा जनरल नियुक्त किए गए। ये भारतीय संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के उद्देश्य से मई 1945 में लंदन गए। वहां उन्होंने भारतीय प्रशासन के संबंध में ब्रिटिश सरकार से विस्तार से बात की तथा कुछ प्रस्ताव रखे। जून 1945 में उन प्रस्ताव को वेवेल योजना के नाम से सार्वजनिक किया गया। वेवेल योजना के प्रस्ताव में कार्यकारिणी में मुसलमान सदस्यों की संख्या हिंदुओं के बराबर होना, परिषद में वायसराय तथा कमांडर इन चीफ को छोड़कर सभी सदस्यों का भारतीय होना, शीघ्र ही शिमला में एक सम्मेलन बुलाया जाना तथा युद्ध समाप्ति के पश्चात भारतीयों के द्वारा खुद का संविधान बनाया जाना इत्यादि प्रावधान शामिल थे। वेवेल योजना का उद्देश्य राजनीतिक गतिरोध दूर करना, भारत को पूर्ण स्वशासन की दिशा में आगे बढ़ाना और संवैधानिक गतिरोध दूर करना था। इसका उद्देश्य कहीं से भी हिंदू मुस्लिम एकता को दृढ़ करना नहीं था, जिससे भारत का विभाजन रुक सके। अतः यहाँ पर जो ये कथन है सत्य है, पर कारण यहाँ पर गलत है। ठीक है, यानी कि यहाँ पर यह कथन तो सत्य है कि वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम की संख्या समान होनी थी, लेकिन वेवेल योजना का ऐसा कोई विचार या ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी जो भारत का जो बंटवारा है वो बच जाता। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा कि किसने प्रस्तुत किया था, तो यहाँ पर मैं बता दूं कि मई 1934 में रांची में गठित स्वराज पार्टी ने, सही से क्वेश्चन सुनना क्योंकि यहाँ पर आपके क्वेश्चन हमारे इस व्याख्या में से भी काफ़ी ज़्यादा बनेंगे। तो मई 1934 में रांची में गठित स्वराज पार्टी ने आत्मनिर्णय के आधार की मांग की और एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें कहा गया कि वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित भारतीय प्रतिनिधियों की एक संविधान सभा होगी जो संविधान का निर्माण करेगी और भारतीयों की ओर से संविधान सभा की मांग करने का यह प्रथम अवसर था। तो यहाँ पर स्वराज पार्टी ने 1834 में यह आपका सही आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कथन संविधान सभा के विषय में सत्य नहीं है? तो इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि यहाँ पर बताया गया कि कौन से कथन संविधान सभा के विषय में सत्य नहीं है। तो जो संविधान सभा थी इसके गठन के लिए राज्यों की विधानसभाओं का उपयोग निर्वाचन मंडल के रूप में किया गया। अतः संविधान सभा अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। यह निर्वाचन प्रारंभिक राज्य विधान मंडलों का स्तर पर वयस्क मताधिकार प्रणाली द्वारा किया गया था। संविधान सभा में अनेक दलों के लोग शामिल थे। इस सभा ने अपने कार्यों का संचालन करने के लिए अनेक समितियों का गठन किया था। तो यहाँ पर जो आपका आंसर यहाँ पर हो जाता है, तो ये आंसर आपका यहाँ पर क्या निकल कर आता है मैं वो बता दूँ इसके बारे में।
ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है कि वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी या प्रत्यक्ष निर्वाचन का पर जो है कौन सा सत्य नहीं है। तो यानी कि वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी, मैंने बताया कि वयस्क मताधिकार पर आधारित थी, तो ये आपका यहाँ पर गलत हो जाता है। दूसरा आपका है कि यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, जबकि यह अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, तो ये दोनों आपके यानी कि वन और टू आपका यहाँ पर ऑप्शन गलत हो जाता है, यानी कि यही हमारा सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? तो इनमें से संविधान सभा के बारे में कौन सा कथन गलत है आपको बताना है। देखिए, संविधान सभा के सदस्यों का जो निर्वाचन है ये प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा हुआ था, न कि सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष विधि द्वारा हुआ था। कर, संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता के आधार पर मताधिकार प्रदान किया गया था, सभी को मताधिकार प्राप्त नहीं था। तो इसमें देखिए क्या है कि इसमें बड़ी संख्या में समितियों की मदद से काम किया, उनमें से प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण थी, सबसे पहला है। नेक्स्ट है, अल्पसंख्यक समुदाय जैसे कि ईसाई, एंग्लो इंडियन, पारसियों सभी को सभी सभी को सभी में पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया गया। इस निर्वाचन, इसका निर्वाचन सार्वभौमिक मता वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया। ठीक है, तो भारत के तैयार करने वाली संविधान, इसमें क्वेश्चन ये पूछा कि निम्नलिखित निम्नलिखित सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? तो गलत कथन यहाँ पर है कि इसका निर्वाचन सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया, ये यहाँ पर गलत हो जाता है। इसमें सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर इसका प्रत्यक्ष विधि द्वारा जो है निर्वाचन नहीं किया गया था। ठीक है, तो इसका आंसर आपका सी आंसर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को, तो भारत के संविधान का जो प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को ब्रिटिश संसद द्वारा नामित किया गया, गवर्नर जनरल द्वारा नामित किया गया, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग द्वारा चुना गया। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर बताना है कि कौन सा आंसर यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। बिल्कुल आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर हमें आपको देना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है ये हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने 25 क्वेश्चन जो कि आपके इसमें के थे ज्योग्राफी के डिस्कस कर लिए हैं। अब हम यहाँ पर बायोलॉजी से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये जो बायोलॉजी के क्वेश्चन होंगे अब ये क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। हमने यहाँ पर जो आपका इंडियन पॉलिटी था उसके 25 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए और इस तरह से ये सीरीज आपकी कंटिन्यू रहेगी। ये आपके 50 क्वेश्चन रहेंगे जिसमें दोनों सब्जेक्ट आपका कंबाइंड यहाँ पर स्टडी कराया जाएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं यहाँ पर हम बायोलॉजी का, ठीक है, डिस्कशन। तो पहला क्वेश्चन जैसा कि आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है कि जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी का अध्ययन करता है केवल जीवित जानवरों का, केवल जीवित वनस्पति का, जीवित व मृत जानवर दोनों का, जीवित व मृत वनस्पतियाँ दोनों का। तो देखो जो जंतु विज्ञान है इसके अंतर्गत जीवित एवं मृत जानवरों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। जंतु विज्ञान जीव विज्ञान की एक प्रमुख शाखा है जिसके जनक अरस्तु यानी कि एरिस्टोटल माने जाते हैं। तो ध्यान में रखिएगा कि जंतु विज्ञान के जनक किसे समझा जाता है, एरिस्टोटल, यानी इसके जो जनक यानी कि फादर हैं उनको अरस्तु यानी कि एरिस्टोटल को समझा जाता है। ठीक है, और ये जो जंतु विज्ञान है ये जीव विज्ञान की ही एक शाखा है।
और जंतु विज्ञान के अंतर्गत जीवित एवं मृत जानवरों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पर जीवित और मृत जानवरों का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को यहाँ पर सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर यहाँ पर बताना है। तो इसमें आपको सही उत्तर हो जाता है जो पक्षी है इसका अध्ययन किसके अंतर्गत करते हैं, तो ये ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत करते हैं इसका अध्ययन। वंशागति इसका जेनेटिक्स के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। पर्यावरण इकोलॉजी और जीवाश्म हो जाएगा पेलियोबायोलॉजी। तो ये आपका सही आंसर हो जाता है। ये बिल्कुल आप लोगों को याद रखना है, इससे एक से जो है वन लाइनर क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जो फूलों का अध्ययन है इसको हम लोग कहते हैं एंथोलॉजी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। ठीक है, देखो जो फ्रेनोलॉजी होता है ये मस्तिष्क के विभिन्न भागों की क्रियाशीलता तथा विक्षिप्तता का अध्ययन करता है। ठीक है, तो फ्रेनोलॉजी के अंतर्गत किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है? तो ये किया जाता है फ्रेनोलॉजी के अंतर्गत, इसके अंतर्गत किया जाता है कि मस्तिष्क के विभिन्न भागों की क्रियाशीलता तथा विक्षिप्तता का अध्ययन किया जाता है। और अगर एग्रोस्टोलॉजी की बात करें, ठीक है, तो एग्रोस्टोलॉजी जो है इसका, इसके अध्ययन घास से संबंधित अध्ययन होता है। और पैनिलोलॉजी, पैलिनोजोलॉजी है, इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के परागकणों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, और एंथोलॉजी मैंने बताया कि इसका फूलों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कीटों के जो वैज्ञानिक अध्ययन है इसको बोलते हैं एंटोमोलॉजी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। और अब यहाँ पर और जो ऑप्शन उनको बता दें कि इक्वी इक्वियोलॉजी, इक्थियोलॉजी, ठीक है, इक्थियोलॉजी जो है इसके अंतर्गत मत्स्य की संरचना, कार्यिकी इत्यादि का अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी मैंने बताया कीटों का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। और पैरासिटोलॉजी परजीवी जीवों का अध्ययन किया जाता है। और मेलेकोलॉजी इसके अंतर्गत मोलस्का और इसके खोलों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अगला देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि निम्नांकित विषयों में से कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि जो पारिस्थितिकी विज्ञान यानी कि जो इकोलॉजी है ये सजीवों पर उनके चारों ओर के पर्यावरण के प्रभाव का अध्ययन करते हैं। इसके अंतर्गत अनुवांशिकी यानी कि जो जेनेटिक्स है, जीवों के अनुवांशिक लक्षणों तथा इनकी वंशागति का अध्ययन करते हैं। और जननांकी या जनसांख्यिकी जो है ये मानव जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों का अध्ययन करता है। और वायरस जो विज्ञान है ये विषाणुओं का अध्ययन करता है। तो इसका मतलब यहाँ पर हो जाएगा जननांकी, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाता है, जननांकी या जनसांख्यिकी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो विभिन्न संस्कृतियों के जो वैज्ञानिक अध्ययन, इनके जो तुलनात्मक विवरण है, इसके अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों इस पर मैं बता दूं कि इथनोलॉजी, सबसे पहली बात जो इथनोलॉजी है इसमें विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरणों का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। तो इसका आंसर तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जाता है। और भी जो इसमें है बता देता हूँ कि जो इथनोग्राफी है किसी विशिष्ट संस्कृति का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। और जो इथोलॉजी है इसके अंतर्गत मानव सहित सभी जंतुओं के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है।
और जो एथिक्स है ये नैतिक आचार तथा कर्तव्य का मनोवैज्ञानिक अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? ठीक है, तो यहाँ पर मैं बता दूं कि जो यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं पहले उनको देख लेते हैं। बायोनिक्स जो होता है जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण एवं पद्धति का अध्ययन इन अजैव तंत्र पर इसका प्रयोग। और जो बायोनॉमिक्स होता है जीवधारियों का उनके वातावरण के साथ संबंध का अध्ययन कराता है। और जो बायोनॉमी है ये जीवन के नियमों का अध्ययन कराता है। और बायोमेट्री जो है ये गणित एवं सांख्यिकी की तकनीकों द्वारा जीव विज्ञान का अध्ययन कराता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बायोनिक्स। और बायोनिक्स में मैंने बताया क्या अध्ययन कराता है, जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण एवं पद्धति का अध्ययन एवं अजैव तंत्र पर इसका प्रयोग कराता है। अगला क्वेश्चन है, पैलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। तो जो पैलियो वनस्पति है इसके अंतर्गत पादप जीवाश्मों यानी कि फॉसिल्स प्लांट्स का अध्ययन करते हैं, जो कि लाखों वर्ष पूर्व बर्फ, मिट्टी इत्यादि के नीचे किसी प्राकृतिक घटना के कारण दब गए थे। उनकी छाप पत्थरों की चट्टानों पर प्राप्त होती है। जीवाश्मों से जैव विकास के वास्तविक ठोस प्रमाण मिलते हैं। प्रो बीरबल साहनी को भारतीय जीवाश्म वनस्पति विज्ञान का जनक कहा गया है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर आंसर हो जाएगा जंतु जीवाश्म का, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? तो रेशम कीट पालन से पहले बता दूं, इसमें जो ऑप्शंस दिए गए हैं उनके बारे में देख लेते हैं। जो एपीकल्चर होता है ये व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन तथा फसलों में परागण हेतु मधुमक्खी पालन से संबंधित है। और अगर हम यहाँ बात करें हॉर्टिकल्चर की, तो पुष्प एवं फल देने वाले पौधों के अध्ययन से संबंधित है। सेरीकल्चर कच्चे रेशम के उत्पादन हेतु रेशम के कीट पालन से संबंधित है। और फ्लोरिकल्चर सजावट के लिए काम आने वाले पुष्पों के अध्ययन से संबंधित है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया कि रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं, तो ये कहते हैं सेरीकल्चर, यानी कि कच्चे रेशम के उत्पादन हेतु रेशम कीट पालन। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है, मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है। तो मधुमक्खी का जो उपयोग है ये एपीकल्चर में किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फूलों की खेती ये किससे संबंधित है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो इसमें सब्जियों की खेती जो है ये हॉर्टिकल्चर यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है। बाकी सारे सही, फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर, फसलों की खेती एग्रोनॉमी, फलों की खेती पोमोलॉजी, लेकिन सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर ये आपका सही आंसर नहीं होता है। हॉर्टिकल्चर क्या है, ये एक बागवानी कृषि की एक विशेष पद्धति होता है। इसके तहत फलों की कृषि, सब्जियों की कृषि तथा फूलों की कृषि आती है। प्रश्न यहाँ पर ए डी के तहत फूलों की खेती एवं फलों की खेती के लिए क्रमशः फ्लोरिकल्चर एवं पोमोलॉजी नामकरण दिए गए हैं, जो इसके लिए विशिष्ट शब्दावलियाँ हैं। तो सी के अंतर्गत सब्जियों की खेती के लिए नामकरण हॉर्टिकल्चर किया गया है, जो कि इसकी वृहद श्रेणी की शब्दावली है। सब्जियों की खेती के लिए इसकी विशिष्ट शब्दावली ओलेरीकल्चर का प्रयोग होता है। तो इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन अगर हम देखा जाए तो ये गलत ऑप्शन हो जाता है। सब्जियों की खेती ओलेरीकल्चर से हम डिस्कस करते हैं। और जो हमारा हॉर्टिकल्चर होता है इसमें हम कई तरह से सब्जियों की कृषि के बारे में भी जानते हैं, फूलों की कृषि के बारे में भी आता है और फलों की कृषि के बारे में भी ये बताता है।
लेकिन इनके लिए जो विशेष शब्दावली है तो फूलों के लिए है फ्लोरिकल्चर, फसलों के लिए है एग्रोनॉमी, सब्जियों के लिए है ओलेरीकल्चर और फलों की खेती के लिए है पोमोलॉजी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युगों में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। तो एपीकल्चर शहद की मक्खी, शहद की मक्खी, ठीक है, यहाँ पर एपीकल्चर। उसके बाद सीरीकल्चर सिल्क वर्म, बिल्कुल सही है। पिसीकल्चर लाख का कीट, ये आपका यहाँ पर गलत हो जाता है। पिसीकल्चर जो है मछली पालन से संबंधित है, यहाँ पर ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। नेक्स्ट है हॉर्टिकल्चर, फूल, बिल्कुल सही है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है, शब्द और तथ्य। तो लेक्सिकोग्राफी शब्दकोश का संकलन, तो लेक्सिकोग्राफी शब्दकोश का, शब्दकोश का संकलन बिल्कुल सही है यहाँ पर। फिलोलॉजी भाषा की संरचना एवं विकास एवं इतिहास का अध्ययन, तो ये आपका डाक टिकटों का संग्रह, ये गलत हो जाता है फिलोलॉजी। ठीक है, फिलोलॉजी आपका क्या किसको बताता है, फिलोलॉजी जो है भाषा की संरचना एवं विकास एवं इतिहास का अध्ययन कराता है। एंटमोलॉजी ये आपका मानव शरीर का अध्ययन, ये गलत हो जाता है। एंटमोलॉजी जो है इसमें कीटों का अध्ययन करते हैं, तो ये भी गलत हो जाता है। नेक्स्ट है आइकोनो आइकोनोग्राफी, तो जो आइकोनोग्राफी होता है इसके अंतर्गत प्रतिमाओं चित्रकला का अध्ययन किया जाता है, तो ये भी गलत हो जाता है। तो इसमें सही सुमेलित कौन सा है, सिर्फ लेक्सिकोग्राफी। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लेक्सिकोग्राफी का संबंध किससे है। तो लेक्सिकोग्राफी का जैसे कि मैंने आपको बताया कि लेक्सिकोग्राफी का संबंध शब्दकोश के संयोजन से है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को कहते हैं। तो सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को कहते हैं ओलेरीकल्चर, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, विटीकल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन एक उत्पादित होता है। तो विटीकल्चर के द्वारा आपको बताना है इसमें से कौन एक उत्पादित होता है। तो विटीकल्चर अंगूरों के उत्पादन एवं उनके अध्ययन से संबंधित विज्ञान की शाखा है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, कीट संवर्धन क्या है। तो दोस्तों जो कीट संवर्धन है ये कीटों जैसे कि केचुआ की वृद्धि करने का विज्ञान है। केचुआ कृषकों का मित्र एवं भूमि की आंत कहा जाता है। केचुआ खाद या वर्मी कंपोस्ट पोषक पदार्थों से भरपूर एक उत्तम जैव उर्वरक है। तो इस तरह से देखा जाए तो कीटों की वृद्धि करने का जो विज्ञान है उसे हम कीट संवर्धन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है, तो ये क्या हो जाता है, thread worm, tape worm, silk worm या अर्थ वर्म। तो इसका आंसर हो जाएगा अर्थ वर्म। ठीक है, वर्मी कंपोस्ट को वर्मी कल्चर या केचुआ पालन भी कहते हैं और केचुओं के मल से तैयार खाद की वर्मी कंपोस्ट कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है। तो दोस्तों जो जेरेंटोलॉजी है वृद्ध वृद्ध से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाता है। जो जेरेंटोलॉजी है ये जीव विज्ञान की एक उपशाखा है जिसका संबंध वृद्ध व्यक्तियों से है। वृद्धावस्था में मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं तथा शरीर के अंग भी युवावस्था की तरह कार्य नहीं कर पाते हैं। आज के वैज्ञानिक इस बात का पता लगाने का प्रयत्न कर रहे हैं कि मनुष्य में बुढ़ापा ये जीर्णता लाने के लिए शरीर के कौन-कौन से क्रियात्मक परिवर्तन उत्तरदायी हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है। तो जो जेरेंटोलॉजी मैंने बताया कि वृद्ध से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? तो दोस्तों जो जेनेटिक्स है इसमें आपको बताना है ये किसका अध्ययन है। तो जो जेनेटिक्स है ये जीव विज्ञान की ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों में जीनों, अनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा अनुवांशिकता और विचरण, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को क्या कहते हैं? तो वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की जो विधा है इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं जेरेंटोलॉजी। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। जो जेरेंटोलॉजी है वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के सामाजिक, मनोवैज्ञानिक तथा जैविक पहलुओं के अध्ययन की विधा है। ऑन्कोलॉजी चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत कैंसर से संबंधित ट्यूमर का अध्ययन किया जाता है। और टेरेटोलॉजी जो है इसके अंतर्गत शारीरिक विकास में आने वाली असमानताओं का अध्ययन किया जाता है। और ऑर्निथोलॉजी जो है ये जंतु विज्ञान की ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पैडोलॉजी निम्न में से वैज्ञानिक से वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। तो जो पैडोलॉजी है ये मिट्टी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी। जो पैडोलॉजी है इसके अंतर्गत मृदा यानी कि मिट्टी निर्माण, मृदा के प्रकार इत्यादि का अध्ययन करते हैं। मृदा एक भौतिक घटक है यानी कि फिजिकल फैक्टर है जिससे हरे पौधे कच्चे पदार्थ के रूप में जल एवं खनिज लवण प्राप्त करते हैं। मिट्टी भौतिक चट्टान के अपक्षय से निर्मित होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो दोस्तों जो अस्थियों का अध्ययन है ये आपको बताना है कि विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। तो ये किया जाता है ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। ठीक है, ऑस्टियोलॉजी अस्थियों के अध्ययन से संबंधित है, ओरोलॉजी पर्वतों के अध्ययन से संबंधित है, सेरोलॉजी रुधिर सीरम का वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है और जियोलॉजी पृथ्वी की आंतरिक संरचना तथा उसमें पाए जाने वाले पदार्थों के अध्ययन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना कहलाता है। तो सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना सर्पेंटोलॉजी कहलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। सर्पेंटोलॉजी के तहत सर्पों का अध्ययन किया जाता है। और सर्पेंटो हर्पेंटोलॉजी जीव विज्ञान की ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत उभयचरों तथा सरीसृपों का दोनों का अध्ययन किया जाता है। सरीसृपों और उभयचरों का अध्ययन जिससे किया जाता है उसको बोलते हैं हर्पेंटोलॉजी। ठीक है, और ऑर्निथोलॉजी के तहत पक्षियों का अध्ययन किया जाता है और इक्थियोलॉजी के अंतर्गत मछलियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से बेमेल को ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसमें फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी और बैक्टीरियोलॉजी जीव विज्ञान से संबंधित विधाएं हैं, जबकि साइकोलॉजी मनोविज्ञान से संबंधित है। तो इस तरह से ये आपका अलग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो दोस्तों हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो हाइड्रोपोनिक्स एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें खनिज पोषक तत्वों के विलयन के प्रयोग द्वारा जल में पौधों को उगाया जाता है और यह पौधों को उगाने की एक ऐसी विधि है जिसमें भूमि में पौधे नहीं उगाए जाते हैं। यानी कि यहाँ पर क्या किया जाता है कि इसके अंतर्गत क्या कहता है कि जिसमें खनिज पोषक तत्वों के विलयन से प्रयोग द्वारा जल में पौधों को उगाया जाता है। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स। ठीक है, तो यानी कि इसका मतलब हो जाएगा मृदा विहीन पादप संवर्धन, ऑप्शन नंबर ए। तो ये थे दोस्तों यहाँ पर आज का वीडियो सेशन। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो सेशन अच्छा लगा है तो आप ईमानदारी के साथ ऑनलाइन शिक्षा जरूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। और ये सीरीज़ आपकी कंटिन्यू जारी रहेगी और आपको मैं पूरी आपके साथ सिक्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप ये सारी सीरीज़ आप अच्छे से देखते हैं तो आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो मिलते हैं इसी सीरीज़ के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।